हेलो दोस्त दोनों मशकार कैसे हो आप लोग उमीद करते हो कि आप लोग सब ठीक हूंगे मैं भी ठीक हूं लेकिन मैं आज बना रही हूं अंडा का शालना आप लोग भी देख लो अंडा का खाली इसी बनाओंगे अंडा तोड़के आप लोग भी देख लो किस तुरह से मैं बना रही हूं है कि ऐसे भी बनाओ तो चवल के साथ भी रोटी के साथ दो मिष्टा आखल की इससे भी बना सकते हैं कि मैं भी अकभी इस तरह से भी बनाती हम वे नहीं कहती हूं है देख लूं हम नहीं दूरी है प्यास ट्वाया है लैसन अध्रक बशन involved और मसाला डालेंगे थोड़ा बाधाल दीन मिर्ची नमक वाला हम एक छोटा साइज मजलब प्याज मेने काट करके ऑल में डाल दिया है अब इमें थोड़ा दो-चार काली मिर्ची है इसको थोड़ा बारिश का टैम है इसलिए थोड़ा नमा वह हो गया इसको कुटेंगे ना कुटा नहीं जाएगा इसलिए मैं थोड़ा इसको गरम करके मैं इसको कुटूंगे अच्छा कुट जाएगा यह फिर इस तरह से हम इसको कुटेंगे अच्छी से काली मिर्ची मेन है इसमें क्योंकि काली मिर्ची का ही टेस्टी आता है सबसे ज़्यादा और तो मैंने काली करना उसको गारम मतलब गारम करने के बाद मैंने काली मिर्ची को कुट के रख दिया है साइट में आभ हम प्यास को अच्छी से कलर चेंज होने तक इसको पकाएंगे उसके बाद इसमें है ना लास नद्रक पेस्टी डआल देंगे थोड़ा दिर में फिर उसके बाद हम इसको अच्छी से पकाएंगे इसमें कोई ज्यादा टैम भी नहीं है थोड़ा टैम में भी बन जाता है कुछ कुछ भी नहीं करना है जैसे मसाला भूनता है ना उतना ही टेम लगेगा और कुछ भी टेम नहीं इसमें बनाने का यह वाला करीबी बहुत जल्दी बन जाता है बहुत स्वादिश्टू भी होता है अब हम लास नद्रक का पेश्ट को अच्छी से पक मिलाएंगे अभी मैं ब्लॉक डेली डेली नहीं डाल पारी थी क्योंकि मेरे तबियत खराब थी इसलिए कि में इसमें दो छोटा साइज टमाटर था मेरे पास दो ही डाल दिया आपका और बड़ा साइज के तमाटर तो एक ढंडाली गा क्योंकि यह तो छोटे छोटे थे नाई इसलिए मैंने दो डाल दिया वर मीन इसमें ऑपर से तोड़ के ढालेंगे मिलाब इससे गयड वोफ करके खा सकते है च्मूंक्त कर सoh इंद गिंदा मैं तो खाती नहीं हूँ न इसलिए हमने बना कर पूरा दिखा दिया लेकिन खाया नहीं खाएंगे बाद में लेकिन इस तरह से आप लोग बना सकते हैं मैं किस तरह से बनाया है पूरा बहुत चल्दी पांस मिनिट में बन जाते हैं ओके बाई